नमस्कार व्यूअर्स, mann sundar शो में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां पर देखने को मिला कि अब यहां पर जैसे ही जो ये मनाया जाता है, शिव और पार्वती बन जाते हैं रूही और नहार। महाशिवरात्रि का त्यौहार अच्छे तरीके से मनाया जाता है और जब अग्नि जो है त्रिशूल से रूही की जान लेना चाहती थी, त्रिशूल गिरा देती है रूही के ऊपर, लेकिन नहार पकड़ लेता है। तो यहाँ पर शिव और शक्ति एक हो चुके होते हैं और ये सब कुछ देखकर अग्नि से बिल्कुल भी सहन नहीं हो रहा होता है। अब जैसे ही नहार सुबह उठता है तो उसके बालों में कुछ लगा होता है। रूही नहार के काफ़ी करीब आई होती है, दोनों के बीच काफ़ी रोमांटिक सीन देखने को मिलते हैं। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है, जहाँ पर अब नहार जो है वो पूछने लग जाता है कि क्या तुम सच बोल रही हो रूही, तुम्हारा कहना है कि अग्नि जो है जो कुछ भी आज तक तुम्हारे साथ हुआ वो सब कुछ अग्नि ने किया है, क्या ये बात सच है? तो यहाँ पर रूही अब नहार को सारी सच्चाई बताने वाली है कि जो कुछ भी आज तक इस घर में हो रहा था, जो कुछ भी गलत हुआ वो सब कुछ अग्नि ने किया है। तो नहार अब रूही का साथ देगा या नहीं, ये तो आने वाले एपिसोड से पता चलने वाला। पहले तो उसकी बात पर यकीन नहीं करेगा, लेकिन जब धीरे धीरे अग्नि की सच्चाई आएगी नहार के सामने, तब होगा नहार को अपनी गलती का एहसास देगा रूही का साथ।